जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आप बैंक से Cash Withdrawal करते हैं दोस्तों, चाहे बैंक से करें या पोस्ट ऑफिस से करें, तो कब आपका टैक्स कट जाएगा। टैक्स यानी कि TDS. TDS आपको पता होगा दोस्तों, टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स है। टैक्स तो आपको साल के बाद में आईटीआर भरते समय भरना पड़ता है, लेकिन जो TDS होता है, जब कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तभी आपका जो टैक्स है काट लिया जाता है। तो TDS on cash withdrawal के ऊपर सेक्शन 194 के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे विस्तार से, ताकि आप अगली बार जब भी बैंक से कोई नगद निकालें, पोस्ट ऑफिस से कैश निकालें, तो आप इस रूल को ध्यान में रखेंगे, तो इन फ्यूचर के अंदर आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से किसी भी तरह की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो सेक्शन 194 दोस्तों बजट 2020 के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया था। अगर आप Cash Withdrawal करते हो किसी भी अकाउंट से दोस्तों, अगर आपका करंट अकाउंट है, आपका सेविंग अकाउंट है, आपका सैलरी का अकाउंट है, आपका लोन का अकाउंट है, केसीसी किसान क्रेडिट कार्ड है, अगर आपका कोई भी तरह का लोन है दोस्तों, तो 1 सितंबर 2019 के बाद में अगर आप वहां से नगद निकालेंगे तो आपके अगर एक लिमिट से क्रॉस करते हैं तो TDS आपका वहां पे वो बैंक के द्वारा काट लिया जाएगा। क्यों लाया गया दोस्तों सेक्शन 194N? सबसे पहले तो डिस्करेज एंड कैश ट्रांजैक्शन। आपको पता होगा कैश के अंदर लेन देन बहुत ज़्यादा होता है, जितनी भी ब्लैक मनी होती है वो कैश के थ्रू ही रूट होती है। तो कैश ट्रांजैक्शंस को हतोत्साहित करने के लिए, घटाने के लिए, कम करने के लिए इंडिया की डिजिटल इकोनॉमी को आपको पता होगा आजकल यूपीआई, एक इंडियन रुपीज़ और आया है, ऑनलाइन वॉलेट आ गए हैं बहुत सारे, ऑनलाइन नेफ्ट आरटीजीएस वगैरह भी आप कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट बोलती है अगर आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं तो हमारे पास में रिकॉर्ड रहेगा कि पैसा कहाँ से आ रहा है, कहाँ से जा रहा है। और कैश के अंदर दोस्तों पता नहीं होता कि आपका ये पैसा कहाँ गया और कहाँ से आया था। और ब्लैक मनी को रोकने के लिए भी सेक्शन 194N को इंट्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों कोई भी एक इंडिविजुअल, आपको पता होगा इनकम टैक्स के अंदर टैक्स पेयर की डेफिनेशन, असेसी की डेफिनेशन क्या होती है। आप इंडिविजुअल हैं, आप एक एचयूएफ है, अगर आप एक कंपनी है, आप एक पार्टनरशिप फर्म है, आप एओपी हैं, बीओआई बीओआई हैं, ट्रस्ट हैं, मतलब आप अगर एक पर्सन है इनकम टैक्स के अंदर और आप नगद पैसा निकालते हैं तो आपका TDS वहाँ पर काट लिया जाएगा। इसके बाद में दोस्तों कैसे निकालेंगे पैसा, तब आपका TDS कटेगा। सबसे पहले तो आपको पता होगा बैंक में जाकर के एक पर्ची, एक जमा पर्ची होती है, डिपॉजिट स्लिप, एक विड्रॉल स्लिप होती है, पैसा निकालने की पर्ची। तो उस पर्ची को आप भरते हैं, उसमें अपना खाता नंबर, मोबाइल नंबर सब लिखते हैं और आपने 5 लाख रुपए भरे और उस पर्ची को आपने उस कैशियर को दे दिया, तो ये विड्रॉल स्लिप होता है। इसके बाद में दोस्तों अगर आपके पास एटीएम कार्ड है तो एटीएम कार्ड भी आपको पता होगा दोस्तों, आपके खाते में पैसा पड़ा हो तो एक मशीन होती है एटीएम की, वहाँ पे आप मशीन के अंदर पैसा डालिए, कार्ड डालेंगे और वहाँ से नकद निकल जाएगा, तो ये भी Cash Withdrawal आता है। इसके बाद में दोस्तों रिडम्पशन ऑफ टर्म डिपॉजिट, आपने कोई एफडी करवा रखी थी तो नॉर्मली क्या होता है दोस्तों, उस एफडी का ट्रांसफर सेविंग अकाउंट में कर दिया जाता है, लेकिन उस एफडी को मैच्योरिटी करके आप सीधा ही विड्रॉल कर लेते हैं कैश में, तब भी इस लिमिट में काउंट हो जाएगा। और अगर आपने किसी को चेक दिया दोस्तों, आपको पता होगा किसी भी चेक देने के लिए आपको यहाँ पर दो लाइनें लगानी पड़ती है, जिसे कि अकाउंट पे ही चेक बोलते हैं। अगर आपने अकाउंट पे ही चेक दिया है तो वो चेक का जो पैसा होगा जो अपने यहाँ पे ए बी सी जिसका नाम लिखा है उसी के अकाउंट में ही जाएगा, वो ट्रांसफ़र हो जाएगा। अगर आपने यहाँ पे कुछ नहीं लिखा है दोस्तों और इस चेक के अंदर आपने अगर यहाँ पे सेल्फ लिख दिया है तो ये सेल्फ का मतलब है कि मैं खुद ही ये पैसा निकाल रहा हूँ, चाहे आपने किसी थर्ड पर्सन को भी ये चेक दे दिया है तो वो पैसा जाके निकालता है तो ये माना जाएगा कि ये सारा का सारा पैसा आपने निकाला है। तो इस तरह से कोई भी ट्रांजैक्शन अगर आप करते हैं तो आपका कैश विड्रॉल माना जाएगा। और कौन आपका TDS काटेगा दोस्तों, बट ऑब्वियसली बात है जहाँ से हमें कैश निकालेंगे, कैश हम बैंक से निकालते हैं, पब्लिक बैंक या प्राइवेट बैंक, चाहे आपका दोस्तों एसबीआई हो, चाहे एयू हो, चाहे एक्सिस हो, चाहे कोई भी बैंक हो, उन्होंने आपका TDS काट लेना है अगर आप एक लिमिट से ज़्यादा कैश निकालते हैं। वो लिमिट क्या है वो जस्ट अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। पोस्ट ऑफिस के अगर आप पैसा निकालते हैं, आपको पता होगा पोस्ट ऑफिस वाले तो आपको लगता है कि बहुत ही ढीले डाले हैं, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, सारी की सारी ट्रांजैक्शंस है रिपोर्ट करते हैं पोस्ट ऑफिस वाले भी। तो पोस्ट ऑफिस भी आजकल डिजिटल हो गया है। कोई भी कोऑपरेटिव बैंक है, रूरल बैंक है, किसी भी तरह का बैंक है दोस्तों, जहाँ से आप पैसा निकाल रहे हैं वो आपका TDS काट लेगा। तो 194N not applicable, किन का TDS नहीं काटा जाएगा ये भी हम बता देते हैं दोस्तों। कोई भी गवर्नमेंट बॉडी, कोई गवर्नमेंट का दोस्तों कई बार आपको पता होगा पैसे देने हैं कहीं पे निकालने हैं, तो गवर्नमेंट की बॉडी अगर कैश विड्रॉल करती है तो उसका TDS नहीं काटा जाएगा। कोई भी बैंक दोस्तों, कोई बैंक वगैरह आप एक बैंक दूसरे बैंक से कैश निकालता है तो उसका TDS नहीं कटेगा। कोई business correspondence of banking company, आपको पता होगा बैंक बीसी वगैरह होते हैं दोस्तों, जो किसी का पैसा निकालते हैं किसी का पैसा भेजते हैं, इनको एक एज ए बैंक काम करते हैं, लेकिन बहुत कम रिस्ट्रिक्शंस होती है, बहुत कम पावर्स होती है, विद रिस्ट्रिक्शंस ये काम करते हैं। तो अगर आपका बैंक बीसी है तो भी आपका TDS नहीं काटा जाएगा। वाइट लेबल एटीएम ऑपरेटर होता है कोई दोस्तों, इसके बाद में कोई भी पर्सन जो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई कर दे कि हम इसका TDS नहीं काटेंगे तो उन सभी का TDS नहीं कटेगा। कब TDS कटेगा दोस्तों, किस रेट से TDS कटेगा, तो इसमें आपको दो कैटेगरी में बांटा गया है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बोला है अगर आप आईटीआर भरते हैं, अगर आप आईटीआर नहीं भरते हैं, for non filer of ITR. दोस्तों अगर आप इनकम टैक्स की रिटर्न नहीं भरते हैं, इनकम टैक्स की रिटर्न भरने का मतलब है कि लास्ट तीन साल की आईटीआर आपने भरी है या नहीं भरी है। इस साल की आईटीआर मान लो आपकी चालू हो चुकी है असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस की, और उससे पहले असेसमेंट ईयर बाईस तेईस था, उससे पहले असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस था। अगर इन तीनों की रिटर्न भरी हुई है लेकिन इस साल की आईटीआर की डेट अभी तक दोस्तों कईयों की स्टार्ट नहीं हुई है और अभी तक खत्म भी नहीं हुई है, तो इस ईयर को नहीं माना जाएगा, इससे पहले वाला बीस इक्कीस मान लिया जाएगा। अगर इस पिछले तीन सालों की आईटीआर आपने नहीं भरी है तो आप दोस्तों कैटेगरी वन नॉन फाइलर में आ जाएंगे। और अगर आप दोस्तों बीस लाख रुपए या उससे ज़्यादा का कैश निकालते हैं एक साल के अंदर एक बैंक से, चाहे कितने भी खाते हों आपके, चाहे केसीसी हो, लोन हो, क्योंकि आपका पैन कार्ड तो दोस्तों वहाँ पे सेम ही है, तो एक पैन कार्ड से एक बैंक से अगर आप बीस लाख से ज़्यादा का कैश निकालते हो तो उस ऊपर वाले अमाउंट पर आपका दो परसेंट TDS काट लिया जाएगा, मतलब टैक्स काट लिया जाएगा। फॉर एग्जांपल आपके अकाउंट में आपने पच्चीस लाख रुपए दोस्तों नगद निकाला, तो बीस लाख से ऊपर जो पाँच लाख रुपए है उसके ऊपर दो परसेंट TDS आपका दस हज़ार रुपये काट लिया जाएगा। ये आपके खाते से ही डेबिट कर लिया जाएगा और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को जमा करा दिया जाएगा।
अगर आप 20 लाख से ज़्यादा निकालते हैं तो 2% आपका है। और दोस्तों 1 करोड़ से ज़्यादा का नकद आप निकाल देते हो, पिछले 3 साल की आईटीआर नहीं भरी है, तो 1 करोड़ से ऊपर वाली अमाउंट पर 5% TDS आपका वो बैंक काट लेगा और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को जमा करवा देगा। समझ गए दोस्तों, 3 साल की आईटीआर नहीं भरी है, 20 लाख रुपए तक कोई TDS नहीं कटेगा। 20 लाख से 1 करोड़ तक 2%, 1 करोड़ के बाद में 5% TDS आपका एक्स, एक्स्ट्रा जो अमाउंट होगी दोस्तों उस पर काट लिया जाएगा। फिर यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर आपकी rate of TDS, the TDS will be deducted at for ITR filer. पिछले 3 साल की आईटीआर मैंने बताया दोस्तों, इस साल की आईटीआर जो है 23-24 की वो स्टार्ट नहीं हुई है। अगर स्टार्ट हो गई है तो अभी उसकी अगर डेट पड़ी है 31 जुलाई, तो आपका ये साल काउंट नहीं होगा। उससे पिछले 3 सालों की आईटीआर आपने भर रखी है, मतलब मार्च 22 की, मार्च 21 की, मार्च 20 की, तो आपका सिर्फ 2% TDS कटेगा। वो कब कटेगा? जब 1 करोड़ से ज़्यादा का नकद आप निकाल लेंगे। दोस्तों 20 लाख रुपए की लिमिट आपके लिए नहीं है। अगर आपने आईटीआर नहीं भरी है तो 20 लाख रुपए से ज़्यादा के ऊपर 2%, 1 करोड़ से ज़्यादा के बाद 5%। लेकिन अगर आप पिछले 3 साल की आईटीआर भर रहे हैं तो दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे 1 करोड़ की लिमिट मिल जाएगी और इस 1 करोड़ से दोस्तों आपको क्या होगा, उसके एक्स्ट्रा अमाउंट पर आपको 2% का TDS कटवाना पड़ेगा, मतलब 5% TDS आपका नहीं कटेगा। लेकिन आपको घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों, ये कटा हुआ TDS income tax department के पास में आपके ही पैन नंबर में जमा हो जाएगा। आपके पैन नंबर में जमा होगा, मतलब ये पैसा आप ही का है। अगर आपका टैक्स नहीं बनता है पूरे साल के अंदर 5 लाख से कम की इनकम है, तो आप उनको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को बता करके ये रिफंड ले सकते हैं। अब मैं एक एग्जांपल और बता दूं दोस्तों, अगर 20 लाख से ज़्यादा निकलता है पर फाइनेंशियल ईयर में, 3 साल की आईटीआर नहीं भरी है, तो 20 लाख रुपए से ज़्यादा 2%, 1 करोड़ से ज़्यादा पे 5% TDS आपका काट लिया जाएगा। अब अगर एक व्यक्ति ने 19.5 लाख रुपए दोस्तों नकद निकाल लिया है और उसको ज़रूरत पड़ गई है 2 लाख रुपए और निकालना है और उस व्यक्ति ने आईटीआर नहीं भरी है पिछले 3 सालों की, तो दोस्तों इसने 19.5 और दो साढ़े इक्कीस लाख रुपए टोटल पैसा निकाल लिया है, तो 20 लाख रुपए तक तो कोई TDS नहीं कटेगा। ऊपर वाले 1.5 लाख रुपए के ऊपर 2% जो है 3000 रुपये टैक्स आपका 194N के अंदर वो बैंक काट लेगा और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को दे देगा। ये TDS काटने का क्या पर्पज होता है दोस्तों, कि ताकि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को पता लग जाए कि आप ये बड़ी बड़ी ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, इन्होंने 20 लाख रुपए की लिमिट क्यों रखी है, क्योंकि हर व्यक्ति 2 लाख, 5 लाख, 7 लाख रुपए निकालता है, तो हर व्यक्ति को पकड़ना, ट्रैक करना संभव नहीं होता है। तो इसलिए इन्होंने एक लिमिट रख दिया कि इस लिमिट से ज़्यादा कोई ट्रांजैक्शन करेगा तब हम उससे पूछताछ कर सकते हैं। If cash withdrawal exceed 1 crore रुपए पर फाइनेंशियल ईयर, आईटीआर पिछले साल की नहीं भरी है तो 5% TDS आपका कट जाएगा। इसके बाद में दोस्तों जिसने आईटीआर भरी है और उसने 99.5 लाख रुपए अपना कैश निकाल लिया है, 2 लाख और निकालता है, सेम कंडीशन है, ऊपर वाले 1.5 लाख रुपए के ऊपर 2% TDS जो है 3000 रुपये वो उसका काट लिया जाएगा। अब आपकी बात आती है दोस्तों, क्या इस कटे हुए TDS का रिफंड ले सकते हैं? ये रिफंड जो होता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास ही आपका TDS जमा पड़ा है, सेफ पड़ा है।
अगर आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को बताना है कि आपको सबसे पहले तो आईटीआर भरनी पड़ेगी दोस्तों। अगर आपका रिफंड लेना है नहीं लेना है, आईटीआर जरूर भर दें, क्योंकि इतना बड़ा ट्रांजैक्शन होता है, हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन इसको बोलते हैं। और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को पता लगता है कि आपने आईटीआर नहीं भरी है तो सबसे पहला नोटिस आपको नॉन फाइलिंग का आता है कि आपने इतना बड़ा ट्रांजैक्शन किया और आपने आईटीआर क्यों नहीं भरी। अब क्या करना है दोस्तों, पांच तरह के हेड होते हैं, आपको पता होगा, salary, capital gain, business and profession, PGBP, capital other source, house property. इन पांचों की इनकम मिला लो, आपकी छूट डिडक्शन वगैरह ले लो, पाँच लाख या उससे कम की इनकम आती है दोस्तों, टैक्सेबल लिमिट से ज़्यादा नहीं है, तो आप अपनी आईटीआर भरें। जितना भी टैक्स आपका कटा था TDS, वो आप रिफंड ले सकते हैं। अगर आपका कोई TDS दोस्तों टैक्स बनता भी है, सपोज आपका बीस हज़ार रुपये आपका TDS कट गया था और पंद्रह हज़ार रुपये आपका टैक्स बनता है, फिर भी आप पाँच हज़ार रुपये पार्शली भी रिफंड आपका मिल जाएगा। मतलब टैक्स के अंदर एडजस्ट करवा लें इस TDS को और जो बचा हुआ पैसा है उसको आप रिफंड ले सकते हैं। तो applicable TDS can be refundable refunded. दोस्तों एक रूल है आईटीआर वन आपको पता होगा, सैलरी की इनकम, पेंशन की इनकम, एक हाउस प्रॉपर्टी की इनकम अदर सोर्स वाले भरते हैं, लेकिन आईटीआर वन आप नहीं भर पाएंगे अगर आपका TDS एक सौ चौरानवे एन में कटा है, आईटीआर टू थ्री फोर भरनी पड़ेगी। बहुत सारे लोग दोस्तों कंफ्यूज होते हैं कि सर हमारी तो इनकम ही नहीं है कोई टू वाली, थ्री वाली, फोर वाली, तो हम क्या दिखाएं इसके अंदर। तो अगर आपकी पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा की एग्रीकल्चर इनकम होती है दोस्तों तो आप आईटीआर वन नहीं भर पाते हैं, आईटीआर टू भर पाते हैं। तो आप पाँच हज़ार एक रुपये की अगर आप एग्रीकल्चर इनकम भी दिखाते हैं तो आपका ये जो आईटीआर टू बना देगा वो फॉर्म। तो इस हिसाब से आप किसी टैक्स प्रोफेशनल से टैक्स प्रोफेशनल से हेल्प लेकर के ही आईटीआर भरें, क्योंकि ये थोड़े से सेंसिटिव केस होते हैं। इसके बाद में जो दोस्तों लिमिट है बीस लाख रुपए की, ये पर बैंक के ऑल अकाउंट्स पर है। आप कहेंगे जी सर मैंने सेविंग में तो पंद्रह ही निकाला है और मेरे केसीसी मैंने पंद्रह निकाला है, तो वो तीस लाख रुपए माना जाएगा। Current account, saving account, KCC account, loan account, एक बैंक के अंदर एक बैंक की जितनी भी ब्रांचेज हैं उसमें जितने भी खाते हैं सबको मिलाकर के बीस लाख रुपए तक आप निकालते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। आईटीआर नहीं भरी है तो उन्नीस लाख रुपए तक आप निकाल सकते हैं, कोई TDS नहीं कटेगा। लेकिन दोस्तों आपको पता होगा दस लाख रुपए से ज़्यादा का कैश निकालना या विड्रॉल करना भी एक रिपोर्टेबल ट्रांजैक्शन है। तो बीस लाख से कम तो आपका TDS नहीं कटेगा, लेकिन दस लाख से ज़्यादा कैश निकाला तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट फिर भी इंफॉर्मेशन आपकी प्राप्त कर लेगा बैंक से कि आपने दस लाख से ज़्यादा का नकद निकाला, तो वहाँ पर आपको भी जवाब देना पड़ सकता है। कोई भी ट्रांजैक्शंस करें तो दोस्तों उसका रिकॉर्ड मेंटेन करें। अगर आपने पिछले तीन साल की आईटीआर भरी है, निन्यानवे लाख रुपए तक, निन्यानवे लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे तक का भी cash withdrawal करते हैं तो TDS नहीं कटेगा। लेकिन TDS नहीं कटेगा इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी रिपोर्ट नहीं जाएगी। दस लाख से ज़्यादा की ट्रांजैक्शन की रिपोर्ट ऑलरेडी रिपोर्ट होती है। इसके बाद में दोस्तों आपको पता होगा फॉर्म पंद्रह जी और पंद्रह एच होता है। ये होता है नॉन डिडक्शन का रिक्वेस्ट होता है कि सर मेरा TDS ना काटा जाए, मेरी इनकम कम है, तो ये आप यहाँ पे नहीं दे पाएंगे। फॉर्म पंद्रह जी और एच आप नहीं दे पाएंगे, क्योंकि दोस्तों आपको अपना TDS कटवाना ही पड़ेगा अगर आप फाइलर और नॉन फाइलर किसी भी कैटेगरी में आते हैं। इसके बाद में जो भी आपका TDS कटेगा, फॉर्म छब्बीस ए एस होता है दोस्तों, जो कि आपके तीन तीन महीने में अपडेट होता रहता है।
तो अगर आपका जनवरी, फरवरी, मार्च में TDS कटा था तो 31 मई तक वेट कर लें और जून और जुलाई में आप अपना ये TDS यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट और ये जो एक मुद्दा है दोस्तों, बहुत सारे लोग जो हैं ट्रांजैक्शन कर लेते हैं और बैंक में पैन कार्ड नहीं दिया होता है और वो बैंक वाले भी कई बार नहीं बता पाते हैं कि सर हाँ इतनी ट्रांजैक्शन हो रही है और आपके पैन कार्ड नहीं लगा है। तो पैन कार्ड नहीं होता है कहीं पर भी तो TDS दो या पाँच परसेंट की जगह बीस परसेंट काटा जाता है आपका। ये कटा हुआ TDS दोस्तों आपका जब पैन कार्ड ही नहीं है तो वो कौन से अकाउंट में जमा करवाएंगे बैंक वाले, तो ये नॉन पैन में जमा हो जाता है, तो आपके 26 एस में भी नहीं बोलेगा और आप इसका रिफंड भी नहीं ले पाएंगे। तो मेक श्योर दोस्तों पैन कार्ड की इंपॉर्टेंस यहाँ पे आ जाती है। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो ज़रूर बैंक में अपडेट करवाएं, जमा करवा दें, ताकि कोई ऐसा ट्रांजैक्शंस जो आपको नहीं पता हो वहाँ पे आपका TDS कटता है तो आपके ऑन अकाउंट में जमा तो हो ही जाएगा। अदरवाइज TDS तो फिर भी कटेगा आपका, वो 20% कट जाएगा, ज़्यादा कट जाएगा और उसका आप रिफंड भी नहीं ले पाएंगे। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं एनआरआई के बारे में। अगर कोई नॉन रेजिडेंट इंडिविजुअल है तो उसके ऊपर भी सेम के सेल रूल एप्लीकेबल होते हैं, उसको भी TDS वहाँ पे कटवाना पड़ेगा। कोई एनजीओ है, ट्रस्ट है, सोसाइटी है, उन सभी को भी अपना जो TDS है कटवाना पड़ेगा। आपको क्या एडवाइस दी जाती है दोस्तों, इस लिमिट से कम रखें। सबसे पहले तो यही एडवाइस है, 10 लाख से ज़्यादा निकल ना निकालें, 20 लाख से ज़्यादा ना निकालें, 1 करोड़ से ज़्यादा का नकद ना निकालें। अगर आप निकालते हैं दोस्तों, आपको रिकॉर्ड अभी ज़रूरी ही है कि आप किसी को कैश ही देना होता है आपको, तो रिकॉर्ड्स आप मेंटेन करें भाई किसको कितना कैश दिया, किससे कितना कैश आया, ताकि कल को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपसे पूछे कि ये कैश कहाँ से आ रहा है, कहाँ जा रहा है, तो आपको दोस्तों दिक्कत ना आए, आप एग्जैक्टली वो उसका जो जस्टिफिकेशन दे सकें। ट्राई करें कि पैसे को ऑनलाइन दें। नेफ्ट कैश के अलावा बहुत सारे ट्रांजैक्शन दोस्तों, यूपीआई, नेफ्ट, आरटीजीएस, भीम पे, गूगल पे, नेट बैंकिंग, चेक, बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। और आईटीआर भरना तो बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों, ताकि इनकम टैक्स रिटर्न भरने से वो कहते हैं ना कि आधे कष्ट तो आपके वहीं कट जाते हैं। अगर आपने आईटीआर भर दी, बढ़िया से सारे ट्रांजैक्शंस को दिखा दिया, तो आपको नोटिस आने की संभावना बहुत कम हो जाती है। तो इसीलिए कहा जाता है कि किसी टैक्स प्रोफेशनल की आप हेल्प ले सकते हैं। हमसे कोई आपको दोस्तों डाउट हो, क्वेरी हो, तो वैसे तो आप कमेंट भी कर सकते हैं और हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। हमारे सोशल मीडिया के हैंडल पर भी आप हमें जुड़ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत ही धन्यवाद है। आपने धन्यवाद पेशेंस से सुना। आपको वीडियो को लाइक करना है दोस्तों। अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लेना है दोस्तों। और कोई आपका आपकी कोई क्वेरी रह जाती है कि सर मेरे इसमें एक क्वेरी समझ में नहीं आई, क्लियर नहीं हुई, तो आप कमेंट कर सकते हैं। और इस वीडियो को उन सभी लोगों में शेयर करना है दोस्तों जो बड़े-बड़े ट्रांजैक्शंस करते हैं, ताकि उन्हें इन फ्यूचर में दिक्कत का सामना ना करना पड़े। तो थैंक यू सो मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।